तो जैसा कि मैंने आपको हमेशा सजेस्ट किया है कि जब भी अगर आपको किसी लोअर लेवल पर अगर स्टॉक को बाय करना हो तो सबसे बेस्ट कंडीशन होता है सपोर्ट पर बाय करना। जो मीडिया सेक्टर है वो अप है, स्टॉक जो है breakout दे रहा है, डोंट वरी, अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। और निफ्टी भी अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो सारे कंडीशन हमारे फेवर में है। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन काफ़ी अच्छा एक breakout देखने को मिला है। और अगर इस स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारा BASML का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करेंगे कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं और एक सिंपल सा सप्लाई जोन और you can also say that resistance. और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता था जब भी प्राइस इस जोन के पास आता था। आप यहाँ पर नोटिस करेंगे प्राइस यहाँ पर एक ब्रेकडाउन देता है डाउन साइड में, काफ़ी बेहतरीन मूव। अगेन प्राइस इसको टच करता है डाउन साइड में, एक काफ़ी बेहतरीन मूव। अगेन प्राइस इसको टच करता है डाउन साइड में, एक काफ़ी बेहतरीन मूव। अगेन प्राइस इसको टच करता है डाउन साइड में, एक काफ़ी अच्छा मूव। ऑलमोस्ट यहाँ पर फोर टू फाइव डेज का कंसोलिडेशन एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है रेजिस्टेंस का breakout. और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जो 61.75 का जो लेवल था ये लास्ट टाइम हमें सितंबर 22 में देखने को मिला था एंड ऑलमोस्ट 2 इयर्स के बाद हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखिएगा जब भी आप वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन करते हैं तो, कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 65 रुपीज़ के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है fifty nine rupees on closing basis, almost ten percent का हमारे पास एसएल आ रहा है। हमारा फर्स्ट टारगेट है 72 का, सेकेंड टारगेट है 83 का एंड थर्ड टारगेट है बस 89 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है VAISHALI फार्मा का और ये रहा इसका चार्ट। तो हमने इसको सबसे पहले समवेयर यहाँ पर डिस्कस किया था अराउंड एट्टी रुपीज़ के आसपास and right now it is trading around two hundred. उसके बाद हमने यहाँ पर डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 205 एंड आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि हमारा लेवल ही नहीं आया। तो जैसा कि मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि अगर आपको मार्केट से अगर अच्छा पैसा कमाना है तो आपको लेवल को रिस्पेक्ट देना होगा। अगर लेवल्स नहीं आ रहे तो हमारे ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होते हैं। ज़बरदस्ती में अगर बाय करेंगे तो आपको इसी प्रकार के डाउनफॉल देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सिलेक्ट किया है। तो सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे प्राइस जब भी इस लाइन के पास आता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 200 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है one sixty eight rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है इसका ऑल टाइम का है जो कि 204 एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। तो इस स्टॉक पर नज़र बना के रखिएगा। रीजन इसका ये है कि ये काफ़ी क्लोज ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, और अगर इसने एक बार अपने ऑल टाइम हाई का breakout दिया तो ये सभी के नज़र में आ जाएगा एंड वहां से आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की, और ये है KRONOX का, और ये रहा इसका चार्ट। सबसे पहले रीजन, एक सिंपल सा रेक्टेंगल, और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो इसका ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 172 रुपीज़ के आसपास एंड आज के दिन हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो जब से ये कंपनी लिस्ट हुई तब से सबसे ज़्यादा है। That means कि breakout के साथ वॉल्यूम भी इसको सपोर्ट कर रहा है एंड आज के दिन हमें काफ़ी मैसिव वॉल्यूम चेंज देखने को मिल रहा है। बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 185 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है one sixty rupees on closing basis. अगर बात करेंगे टारगेट की तो देखिए जब भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अप साइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के ऊपर पार्सल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास KRONOX के हंड्रेड शेयर्स है, स्टॉक जो है टेन परसेंट का मूव देता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करता है कि यहाँ पर मैं फाइव क्वान्टिटी बुक करूँ या टेन क्वान्टिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है ENGINERSIN इंडिया लिमिटेड का। और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे हमने इसको डिस्कस किया था समवेयर अराउंड 120 के आसपास, फिर डिस्कस किया अराउंड 200 के आसपास, और इसने हाई लगा था अराउंड 302 का। तो काफ़ी बेहतरीन आपको रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। एनीवेज अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन और एक सिंपल सा डिमांड जोन, और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता था जब भी प्राइसेस के पास आता है। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं प्राइसेस को breakout देता है, अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस के पास आता है, इसको टच करता है, अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है, अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस को टच करता है, काइंड ऑफ रिवर्सल, और आज के दिन हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। बट यहाँ पर जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है वो है आज का वॉल्यूम। जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डे के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस रिवर्सल को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको हमेशा सजेस्ट किया है कि जब भी अगर आपको किसी लोअर लेवल पर अगर स्टॉक को बाय करना हो तो सबसे बेस्ट कंडीशन होता है सपोर्ट पर बाय करना, क्योंकि अगर सपोर्ट से स्टॉक कोई रिवर्स करता है तो उसमें हमें काफ़ी बड़े रिटर्न्स देखने को मिलते हैं। और अगर यहाँ पर ये स्टॉक अगर रिवर्स करता है तो आपको आसानी से 300 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं लेवल्स की, तो अगर ये स्टॉक 230 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कि है two hundred ten rupees on closing basis. First target है 247 का, सेकंड टारगेट है 271 का, एंड थर्ड टारगेट है बस 295 का। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक, और ये है SHEMAROO का। तो अगर आपने दिन में अगर आज नोटिस किया होगा तो मीडिया सेक्टर जो था वो काफ़ी ज़्यादा अप था, तो ये भी स्टॉक भी मीडिया सेक्टर का ही आता है। That means कि हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो मीडिया सेक्टर है वो अप है, स्टॉक जो है breakout दे रहा है, डोंट वरी, अभी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। और निफ्टी भी अपने ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो सारे कंडीशन हमारे फेवर में है। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं रीजन की, एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइसेस को टच करता है डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है डाउन साइड में एक काफ़ी अच्छा मूव एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का breakout. आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। और एक पैटर्न आप यहाँ पर और ड्रॉ कर सकते हैं जिसे हम लोग कहते हैं पेनेंट पैटर्न एंड आज के दिन हमें इसका भी एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो प्रीवियस कुछ वीडियोज में मैंने आपको बताया था एक कंसेप्ट के बारे में कि आप यहाँ पर नोटिस करेंगे प्राइस जो है वो बड़े रेंज से छोटे रेंज की तरफ शिफ्ट हो रहा है, तो इससे हम लोग कहते हैं प्राइस कॉन्ट्रैक्शन। और आप यहाँ पर देखेंगे कि आज के दिन हमें एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो जैसे ही आप स्प्रिंग को प्रेस करते हैं तो वो क्या होता है, वो दब जाता है एंड जैसे आप उसको छोड़ते हैं तो एक्सपैंड होता है। तो यहाँ पर भी अगर ये breakout अगर सक्सेसफुल होता है तो आपको बड़े रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 175 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है one fifty eight rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 189 का, सेकेंड टारगेट है 212 का एंड थर्ड टारगेट है पास 234 का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.